पिछले कई दिनों से बारिश पड़ रही है, जिस कारण से कपास की निराई गुडाई हो नहीं पाई है। तो आप देख सकते हैं कि घास काफ़ी बड़ा बड़ा हो गया है और इसका एक और मुख्य कारण है किसान भाइयों कि कपास भी काफ़ी बड़ी बड़ी हो गई है। तो ऐसी पोजीशन में इसकी निराई गुडाई नहीं की जा सकती, लेकिन खरपतवार को निकालना ज़रूरी है, अन्यथा इसका आपकी कपास के ऊपर बुरा प्रभाव पड़ेगा। तो किसान भैया, इसके लिए आपके पास और तो कोई ऑप्शन है नहीं, क्योंकि निराई गुडाई ऐसी पोजीशन में हो नहीं सकती। तो इसके लिए आप स्प्रे कर सकते हैं। इसके अंदर जो है कई दवाइयाँ आती हैं। आज मैं आपको चार दवाइयाँ मुख्य मुख्य रूप से बताऊंगा जो आपके बिल्कुल काम की हैं। तो किसान भैया बने रहिए अपने वीडियो में और इसको पूरा देखें। नमस्कार किसान भाइयों, मैं सत्यनारायण बयान khet kisan यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं। आज बात कर रहे हैं कपास के अंदर फैलने वाले खरपतवार और घास के बारे में। तो किसान भैया अब बात करते हैं कि आप इसके अंदर कौन सी दवाई का प्रयोग करेंगे। इसके अंदर किसान भैया मैं आपको तीन से चार दवाइयाँ बताऊंगा, उनमें से जो आप चाहें प्रयोग कर सकते हैं। इसके लिए जो पहली दवाई है दोस्तों, उसका मैं बताऊंगा आपको रूबा। रूबा की जो पैकेट है किसान भैया, इसके अंदर आठ पुड़िया निकलती हैं और आप प्रत्येक टंकी के अनुसार इस किसान भैया इसमें से तीन पुड़िया का प्रयोग कर सकते हैं। अगर आपकी टंकी पंद्रह लीटर की है तो, अगर आपकी टंकी किसान भाइयों पच्चीस लीटर की है तो आप उसके अंदर पाँच पुड़िया डाल देंगे और उसका गोल बना लेंगे। गोल इसका किसान भाइयों जो पुड़िया है वो डालने के बाद समेत पुड़िया ही गुड़ जाती है, आपको दवाई निकाल करके डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये किसान भाइयों जो चौड़ी पत्ती के लिए कामयाब नहीं है, पतली पत्ती के लिए जो रूबा सबसे बढ़िया कामयाब है। अगर इसके खर्च वर्च की बात की जाए तो किसान भाई इसका खर्च जो है प्रत्येक एक एकड़ के अनुसार तीन सौ के रुपये आता है। इसके बाद किसान भाइयों जो दवाई है वह है hitweed. अगर आपके खेत में सिर्फ चौड़ी पत्ती का घास है तो इसके लिए आप hitweed दवाई का प्रयोग कर सकते हैं, जो ढाई सौ का एम एल प्रत्येक एकड़ के अनुसार पड़ेगी और इससे आपके जो है चौड़ी पत्ती का घास बिल्कुल नष्ट हो जाएगा। लेकिन अगर आपके खेत के अंदर चौड़ी पत्ती और पतली पत्ती दोनों हैं तो आप इनके लिए जो है आपकी hitweed max के नाम से दवाई आती है, उसका आप प्रयोग करें। hitweed max जो है जो प्रत्येक उसके अंदर जो है अच्छा प्रयोग करती है, अच्छा रिजल्ट देती है। अगर इसकी बात की जाए किसान भाइयों घास के अंदर ख़त्म करती है तो यह 80 एम एल प्रत्येक टंकी के अनुसार डालनी चाहिए और hitweed max जो है सबसे बढ़िया दवाई लगती है। एजिल इसके बाद अगली दवाई है किसान भाइयों, यह जो है छोटी घास और पतली पत्ती के लिए प्रयोग की जाती है। अगर आप एजिल का प्रयोग करेंगे तो इससे जो है आपकी छोटी घास यानी कि सिर्फ दो तीन इंच की घास और पतली पत्ती की घास का ही नुकसान होगा। इसके अंदर जो चौड़ी पत्ती की घास खत्म नहीं होगी। इसके अंदर किसान में दस प्रतिशत इसी साल्ट है और इसकी जो मात्रा की बात की जाए तो यह लगभग आपकी तीन सौ का एम एल प्रत्येक एकड़ के अनुसार डलती है, ढाई सौ का एम एल प्रत्येक एकड़ के अनुसार डलती है। इसकी जो अगर अपने पैकेट की बात की जाए तो लगभग आधा लीटर की ये आठ सौ रुपये की आती है, तो चार सौ रुपये जो है इसका प्रत्येक एकड़ के अनुसार खर्च हो गया। इसके बाद अगर किसान भाइयों आपके पास संकरी पत्ती और छोटा घास है तो या इसके लिए जो है आप अच्छी दवाई एजिल मानी गई है। इसके बाद ग्रामोक्सोन एक दवाई आती है किसान भाइयों, अगर आपका घास काफ़ी बड़ा बड़ा हो गया है और चौड़ी पत्ती और पतली पत्ती है, किसी भी दवाई से काबू नहीं आ रहा है तो आप ग्रामोक्सोन का स्प्रे कर सकते हैं। लेकिन इसके अंदर आपको ध्यान ये रखना है कि ग्रामोक्सोन जो है आपकी कपास के ऊपर ना पड़े। अगर आपकी कपास के ऊपर ग्रामोक्सोन पड़ गया तो आपकी कपास की पत्तियां जल जाएंगी। आपको जो है फुहारे के अंदर कुछ स्पेशल लगा करके उसको नीचे नीचे इस प्रकार से आराम से करना होगा, जिससे जो है इसके अंदर कोई भी आपका नुकसान ना हो। तो इस प्रकार से किसान भाई अगर बात की जाए ग्रामोक्सोन को मात्रा की, तो प्रत्येक टंकी के अनुसार किसान भाई जो आपकी 100 एम एल पड़ती है। तो इनमें से जो भी आप चाहें अपने लिए इसका प्रयोग कर सकते हैं। तो किसान भाई जानकारी आपको कैसी लगी, कपास से संबंधित हर प्रकार के वीडियो देखने के लिए अपने चैनल पर बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद किसान भाइयों, जय जवान जय किसान।